हम गत्यात्मत नेरु वक्रासन का भ्यास करेंगे इसके लिए डंडासन की स्थिती में बैठ जाएंगे अब दोनों पैरों को खोल लें सीधे हाथ की उंग्लियों से उल्टे पैर के अंगुठे को चूने की कोशिश करेंगे उल्टे हाथ को पीछे लेके जाएंगे और सर को घुमा के उल्टे हाथ की उंग्लियों की ओर देखने की कोशिश करेंगे अब पुनाव वापस बीच में आ जाएंगे, अब पुटे हाथ से सीधे पैर की उंगियों को चुने की कोशिश करेंगे और सर गुमा के सीधे हाथ को देखेंगे, अब इसी अप्विहास को करते रहें, दस पार राइट साइड से और दस पार लेफ साइड से करेंगे, यह पेट की चर्वी को कम करने में बहुत ही लापदाई होता है, साइड के फैट्स या लव हैंडल के लिए भी लापदाई होता है, जिनके कमर में दर्द है या शाटिका का तकलीफ है वो इसको नहीं करेंगे, डाइबिटीज मिलाइटिस के लिए भी यह लापदाई होता है ये आपके पाचन तंत्र को अच्छा रखता है आपके कॉंस्टिपेशन को कब्ज की बिमारी को दूर करता है दस पार सीधी तरफ और दस पार उल्टी तरफ से हो जाए तो धीरे से रुप जाएंगे दुनों हातों को कमर के पीछे रखें हाथ हलके से पास में हलके से और आखे बंजर के थोड़ा सा रिलाक्स करें